Yoga kranti parivar के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हमेशा की तरह एक बार पुनः मैं आप सभी के सामने लेकर उपस्थित हुआ हूँ योग का एक नया वीडियो। यदि आप योग में आने वाली वैकेंसी की जानकारी सबसे पहले अपने मोबाइल पर चाहते हैं, यदि आप योग की सारी अपडेट चाहते हैं, यदि आप UGC NET योग में और भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, तब आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। आज हम बात करेंगे हठयोग प्रदीपिका प्रश्न संग्रह की। अभी बहुत सारे उपनिषद हमारे रह गए हैं, परंतु सबसे ज़्यादा जो डिमांड आ रही थी वो हठयोग प्रदीपिका और श्रीमद् भगवद गीता की आ रही है। तो मैंने आज सोचा कि आपको हठयोग प्रदीपिका प्रश्न संग्रह बता दें। एक वीडियो में सारी जानकारी आपको नहीं मिलेगी, इसके मिनिमम तीन वीडियो हमें बनाना पड़ेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं, देखते हैं हठयोग प्रदीपिका प्रश्न संग्रह का पहला प्रश्न, जिसमें उत्तर भी है। पहला प्रश्न है और उत्तर है, हठयोग प्रदीपिका के रचयिता स्वामी स्वात्माराम जी हैं। आपसे प्रश्न पूछा जाएगा, हठयोग प्रदीपिका के रचयिता कौन है? ऑप्शन में चार ऑप्शन आपको दिए जाएंगे, जिनमें से आपको सही आंसर देना होगा स्वामी स्वात्माराम। मतलब हठयोग प्रदीपिका के रचयिता हैं स्वामी स्वात्माराम जी। अगला प्रश्न, हठयोग प्रदीपिका को हठ प्रदीपिका के नाम से भी जाना जाता है। ध्यान रखें, यह प्रश्न UGC NET आदि में नहीं पूछा जाएगा, लेकिन बहुत सारे योग साधक के मन में यह प्रश्न चलता है, क्योंकि कुछ जगह लिखा हुआ मिलता है हठ योग प्रदीपिका और कुछ जगह मिलता है हठ प्रदीपिका। तो बहुत सारे योग साधक ने पहले भी हमसे पूछा हुआ है कि सर क्या हठ योग प्रदीपिका और हठ प्रदीपिका अलग-अलग हैं? क्या हठ योग प्रदीपिका जो है उसके नोट्स मिल सकते हैं? क्या सर हठ प्रदीपिका के नोट्स मिल सकते हैं? लोगों को या योग साधक को जो है इसमें कन्फ्यूज़न होती है, इसीलिए मैंने आपको यह बात बताई है कि हठ योग प्रदीपिका और हठ प्रदीपिका एक ही नाम है, एक ही ग्रंथ है, अलग-अलग नहीं है। देख लेते हैं अगला प्रश्न, हठ प्रदीपिका जो है वो हठ योग का ग्रंथ है। हठ योग के बहुत सारे ग्रंथ हैं। UGC NET में जो आपकी एक यूनिट है जिसमें गोरक्ष संहिता, हठ प्रदीपिका, घेरण्ड संहिता, शिव संहिता, योग बीज आदि ग्रंथ जो हैं दिए गए हैं। ये सारे के सारे ग्रंथ जो हैं वो हठ योग ग्रंथ से ही संबंधित हैं या हठ योग के ही ग्रंथ हैं। अगला प्रश्न, हठ प्रदीपिका का काल चौदह से सोलहवीं शताब्दी के मध्य माना जाता है। कई ग्रंथों में तेरह से अठारहवीं शताब्दी के मध्य भी इसका काल माना जाता है, परंतु यदि हम गूगल पर सर्च करें तब इसका काल पंद्रहवीं शताब्दी प्राप्त होता है। इसमें मैंने तीनों बताए हुए हैं, इसमें लोग एक मत नहीं हैं। कुछ लोग मानते हैं कि हठयोग प्रदीपिका का जो काल है वो चौदहवीं से सोलहवीं शताब्दी के मध्य रहा होगा, और कई ग्रंथ ऐसे हैं जिनमें तेरहवीं से अठारहवीं शताब्दी के मध्य इसका काल माना जाता है। जब हमें इन सारी चीज़ों से क्लियर नहीं होता तब हम गूगल पर विश्वास करते हैं और गूगल को सर्च करते हैं तो हमें इसका काल पंद्रहवीं शताब्दी प्राप्त होता है। आप सबको तीनों के तीनों काल याद होना चाहिए। प्रश्न बनाने वाला किसको फॉलो कर रहा है ये मुझे नहीं मालूम, आपको तीनों मालूम होना चाहिए। अगला प्रश्न है, स्वामी स्वात्माराम जी के अनुसार हठयोग विद्या का उपदेश भगवान आदिनाथ ने दिया था, इसलिए हठ प्रदीपिका में सर्वप्रथम भगवान आदिनाथ अर्थात शिव को प्रणाम किया गया है। स्वामी स्वात्माराम जी जो थे उनके अनुसार जो है हठ विद्या का उपदेश कितने किसने दिया था सर्वप्रथम? भगवान आदिनाथ अर्थात शिव ने दिया था, इसलिए उन्होंने सर्वप्रथम जो है आदिनाथ अर्थात शिव को जो है प्रणाम किया हुआ है। अगला प्रश्न, स्वामी स्वात्माराम जी के अनुसार हठ योग का उपदेश केवल राजयोग की प्राप्ति के लिए दिया जाता है। आपसे यह प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि स्वामी स्वात्माराम जी के अनुसार हठ योग का उपदेश जो है किसकी प्राप्ति के लिए दिया जाता है? आपको आंसर देना होगा राजयोग की प्राप्ति के लिए।
बहुत ही सरल है आपको याद करना, आप याद कर सकते हैं। हमारे वीडियो को बार बार देखिए, याद हो जाएगा। यदि आपको प्रॉब्लम होती है तब आप नोट्स ले सकते हैं। हठ योग प्रदीपिका प्रश्न संग्रह जो है केवल और केवल दस रुपये में हम आप सभी को अवेलेबल करा रहे हैं, चाहें तो आप ले सकते हैं। अगला प्रश्न, हठ प्रदीपिका शब्द का अर्थ है हठ विद्या के लिए दीपक के तुल्य प्रकाशप्रद ग्रंथ। यह भी आपको मालूम होना चाहिए कि हठ प्रदीपिका का शब्द जो है उसका अर्थ क्या है। यह पूछा जाए या ना पूछा जाए, यदि आप हठ प्रदीपिका पढ़ रहे हैं तो कम से कम उसके शब्द का अर्थ तो आपको मालूम ही होना चाहिए, इसलिए इसको भी याद कर लीजिए। अगला प्रश्न, हठयोग प्रदीपिका में पांच अध्याय हैं जिसको उपदेश भी कहा जाता है। यदि हम हठ प्रदीपिका की मूल कृति देखें तब उसमें पांच अध्याय देखने को मिलते हैं, परंतु पांचवें अध्याय में किसी भी योग के अंग की बात नहीं की गई है। उसमें स्वामी स्वात्माराम जी ने स्वयं के द्वारा अनुभूत की गई बातों की चर्चा की गई है, साथ ही चिकित्सा से संबंधित बात भी बताई गई है। इसीलिए आज के समय में हठयोग प्रदीपिका में चार अध्याय माने जाते हैं, परंतु मूल कृति में पांच अध्याय ही हैं। यह मैं जब पढ़ रहा था और आप जब सुन रहे थे तब आपके दिमाग में एक बात क्लिक जरूर हो गई होगी। बहुत सारे कन्फ्यूज़न भी हो सकते हैं, हो गए हों, क्योंकि अभी तक आप लोग जो पढ़ते आ रहे हैं वो पढ़ते हैं कि हठयोग प्रदीपिका में चार अध्याय हैं। इसीलिए मैंने यहाँ पर पूरी डिटेल दी है कि यदि हम हठयोग प्रदीपिका का मूल ग्रंथ जो है वो यदि हम देखें तो उसमें पांच अध्याय ही बताए गए हैं, इस बात का ध्यान रखना है। पांचवें अध्याय में किसी भी अंग की बात नहीं की गई है, इसीलिए जो है आज के समय में सिर्फ और सिर्फ चार अध्याय माने जाने लगे हैं, परंतु मूल कृति जो है उसमें पांच ही अध्याय हैं। हो सकता है आपसे इस तरह का प्रश्न पूछा जाए कि हठयोग प्रदीपिका के मूल ग्रंथ में या मूल कृति में कितने अध्याय हैं, तब आपको मालूम होना चाहिए कि पांच अध्याय हैं। यदि हाँ नॉर्मल आपसे पूछा जाए हठयोग प्रदीपिका में कितने अध्याय हैं और ऑप्शन में पांच नहीं है, तब आप चार लगा सकते हैं। बाकी मूल कृति में कितने हैं आपको मालूम होना चाहिए। अगला प्रश्न, हठयोग प्रदीपिका में चार अंग बताए हैं, आसन, प्राणायाम, मुद्रा और नादानुसंधान। मैंने इसके पहले वाले ग्रंथ जो प्रश्न है उसमें बताया हुआ है कि चार अध्याय माने जाते हैं क्योंकि चार अंग बताए गए हैं। वो चार अंग कौन-कौन से हैं? आसन, प्राणायाम, मुद्रा और नादानुसंधान। इसी के अनुसार जो है चार अध्याय हैं हम मानते हैं। पांचवें में कोई भी बात नहीं की गई है अंग से संबंधित। अगला प्रश्न, प्रथम उपदेश में आसन का वर्णन किया गया है। आपसे पूछा जा सकता है कि प्रथम उपदेश या प्रथम अध्याय जो है उसमें क्या वर्णित किया गया है, तो आपको बताना पड़ेगा कि आसन का वर्णन किया गया है। द्वितीय उपदेश में प्राणायाम एवं षटकर्म का वर्णन किया गया है। यह भी आपसे पूछा जा सकता है कि द्वितीय उपदेश में किसका वर्णन किया गया है, आपको बताना पड़ेगा कि प्राणायाम एवं षटकर्म का वर्णन किया गया है। तृतीय जो अब आपका उपदेश है इसमें मुद्रा की बात की गई है, यह भी आपको मालूम होना चाहिए। प्रश्न पूछा जा सकता है कि हठ योग प्रदीपिका में तृतीय उपदेश में किसकी, किस अंग की चर्चा की गई है या किसकी चर्चा की गई है, आदि आदि प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। आंसर सिर्फ और सिर्फ एक ही बनेगा कि मुद्रा की बात की गई है। अगला प्रश्न, चतुर्थ अध्याय में नादानुसंधान एवं समाधि की बात की गई है। यह भी आपको मालूम होना चाहिए कि चतुर्थ अध्याय में क्या बात की गई है, तो नादानुसंधान एवं समाधि की बात की गई है या फिर नादानुसंधान एवं समाधि बताया गया है। अगला प्रश्न, हठयोग प्रदीपिका में योग की क्रिया को गोपनीय रखने की बात की गई है। ये वैसे प्रश्न आपसे पूछा नहीं जाएगा, फिर भी बताना जरूरी था। स्मार्ट फैक्ट है, एक लाइन में आंसर मिल जाता है तो आपको कठिन नहीं होगा याद करना भी। तो यहाँ पर बताया गया है कि हठयोग प्रदीपिका में योग की जो क्रियाएं हैं उनको गोपनीय रखना चाहिए, इस तरह से बात यहाँ पर की गई है। अब हमें देखना है कि हमारा अगला प्रश्न क्या है। हठयोग प्रदीपिका में पंद्रह आसन का वर्णन किया गया है, जिनके नाम हैं स्वास्तिकासन, गौमुख आसन, वीरासन, कूर्मासन, कुक्कुटासन, उत्तान कूर्मासन, धनुरासन, मत्स्येंद्रासन, पश्चिमोत्तानासन, मयूरासन, शवासन, सिद्धासन, पद्मासन, सिंहासन और भद्रासन। यह प्रश्न पहले भी पूछे जा चुके हैं, आगे भी पूछे जा सकते हैं, इसलिए आप सभी याद रखें कि हठयोग प्रदीपिका में कितने आसन का वर्णन किया गया है। प्रश्न कई जगह कई बार अलग-अलग तरीके से पूछे जा चुके हैं। आपका आंसर एक ही होगा, पंद्रह आसन का वर्णन किया गया है। यह भी प्रश्न आ सकता है कि इनमें से चार आपको विकल्प दिए गए होंगे और प्रश्न होगा इनमें से कौन सा आसन हठयोग प्रदीपिका के अंदर नहीं बताया गया है। इस प्रश्न का आंसर देने के लिए आपको पंद्रह आसन के नाम आना चाहिए, इसीलिए मैं एक बार और आपको बता रहा हूं, याद रखना है। स्वास्तिकासन, गौमुख आसन, वीरासन, कूर्मासन, कुक्कुटासन, उत्तान कूर्मासन, धनुरासन, मत्स्येंद्रासन, पश्चिमोत्तानासन, मयूरासन, शवासन, सिद्धासन, पद्मासन, सिंहासन और भद्रासन। अगला प्रश्न, स्वामी स्वात्माराम जी ने पंद्रह में से भी चार आसन प्रमुख माने हैं, सिद्धासन, पद्मासन, भद्रासन और सिंहासन। यह प्रश्न भी पहले पूछा जा चुका है कि स्वामी स्वात्माराम जी ने पंद्रह में से किन चार आसन को प्रमुख माना है। तो पहली बात तो आपको मालूम होना चाहिए, यह भी प्रश्न आएगा कि स्वामी स्वात्माराम जी ने कितने आसन को प्रमुख माना है। आंसर होगा चार आसन को प्रमुख माना है। यह भी प्रश्न आ सकता है कि जो प्रमुख आसन माने गए हैं हठयोग प्रदीपिका के अनुसार वह कौन-कौन से हैं। सिद्धासन, पद्मासन, भद्रासन, सिंहासन। आपको आसन के नाम मालूम होना चाहिए। देख लेते हैं अगला प्रश्न जो है या अगला स्मार्ट फैक्ट जो है, चार आसन में से भी एक आसन सर्वश्रेष्ठ माना गया है जिसका नाम है सिद्धासन।
यहाँ पर आपको बहुत सारा याद करना है। हठ योग प्रदीपिका में आसन कितने वर्णित हैं? पंद्रह। पंद्रह में से प्रमुख कितने माने गए हैं? चार। चार में से भी कौन सा प्रमुख माना गया है? सिद्धासन। मतलब पंद्रह में से चार, चार में से एक। एक कौन सा जो सर्वश्रेष्ठ माना है वो है सिद्धासन। वैसे सिद्धासन का वर्णन हठ योग के लगभग लगभग सारे ग्रंथों में मिलता है, आपको याद भी होगा। सिद्धासन को जो है गुप्तासन, मुक्तासन और वज्रासन आदि नाम से भी पुकारा गया है। वैसे मैं आपको बता दूं, सिद्धासन अलग आसन होता है, गुप्तासन की टेक्निक हम अलग पढ़ते हैं, मुक्तासन की टेक्निक हम अलग पढ़ते हैं, वज्रासन की टेक्निक हम अलग पढ़ते हैं। लेकिन यहाँ पर जो है सिद्धासन को गुप्तासन, मुक्तासन और वज्रासन आदि नामों से पुकारा गया है। इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए, याद होना चाहिए आपको। अगला प्रश्न, हठ योग प्रदीपिका के अनुसार आसन करने से स्थिरता आती है, आरोग्यता प्राप्त होती है, अंगों में हल्कापन आता है। प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है, तर्क और अभिकथन के रूप में भी यह प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। हठ योग प्रदीपिका के अनुसार आसन करने से क्या बेनिफिट मिलता है या क्या लाभ आपको प्राप्त होता है। आंसर आपको दिए रहेंगे, आपको बताना पड़ेगा। मान लीजिए इस तरह से आता है कि हठ योग प्रदीपिका के अनुसार आसन करने से क्या लाभ मिलता है। ए, स्थिरता एवं आरोग्यता प्राप्त होती है। बी, हल्कापन आता है। सी, ए और बी दोनों। डी, इनमें से कोई नहीं। तब आपको आंसर देना होगा ए और बी दोनों। इसी तरह से आपको याद करना है। अगला प्रश्न, हठयोग प्रदीपिका में स्वामी सॉरी हठयोग प्रदीपिका में स्वस्तिकासन का वर्णन प्रथम अध्याय के 19वें श्लोक में किया गया है, जिसके लाभ के बारे में कहा गया है कि मन शांत होता है, घुटने जंघा पुष्ट होती हैं, मन की चंचलता समाप्त होती है। बोलते बोलते कई बार जो है हम गलत बोल जाते हैं और एडिटिंग हम नहीं करते हैं, इस बात का ध्यान रखें। तो यहाँ पर अभी मैंने गलत थोड़ा सा बोल दिया था।
चलिए देख लीजिए। तो यहाँ पर आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि स्वस्तिक आसन का वर्णन हठयोग प्रदीपिका के कौन से अध्याय में या कौन से श्लोक में किया गया है? आपको मालूम होना चाहिए कि प्रथम अध्याय के उन्नीसवें श्लोक में किया गया है। अगला प्रश्न जानने से पहले इसके लाभ भी जान लेते हैं। इसके लाभ भी आपसे पूछे जा सकते हैं। लाभ के बारे में कहा गया है, मन शांत होता है, घुटने जंगा पुष्ट होती हैं, मन की चंचलता समाप्त होती है। हठयोग प्रदीपिका का जो मूल ग्रंथ है वो भी आपको पढ़ना चाहिए। यदि मूल ग्रंथ नहीं पढ़ सकते तो आपको कम से कम प्रश्न संग्रह तो हमारा देखना ही चाहिए। लेना चाहें तो ले ले भी सकते हैं और आपको वैसे ये लेना चाहिए क्योंकि आपके पास नोट्स हों तब ज़्यादा बेनिफिट है। वीडियो के माध्यम से हम पढ़ ज़रूर लेते हैं, लेकिन कई बार हम भूल जाते हैं या फिर पूरा वीडियो हमें देखना होता है, और इसीलिए हमने सिर्फ दस रुपये में ये अवेलेबल कराने का प्रयास किया है। ये महत्वपूर्ण जानकारी, और इसके कम से कम तीन वीडियो बनेंगे, इस बात का ध्यान रखें। चलिए अगला, हठयोग प्रदीपिका में गौमुख आसन का वर्णन प्रथम अध्याय के बीसवें श्लोक में मिलता है। लाभ के बारे में कहा गया है कि श्वास रोग दूर होता है, प्रजनन तंत्र संबंधी रोग दूर होते हैं, छाती का फैलाव होता है। आपसे पूछा जाएगा कि हठयोग प्रदीपिका में गौमुख आसन का वर्णन किस अध्याय में या किस श्लोक में किया गया है, आपको बताना होगा। बीसवें श्लोक में किया गया है, प्रथम अध्याय में किया गया है। लाभ भी आपसे पूछे जा सकते हैं, तब लाभ आप बताएंगे। श्वास रोग दूर होते हैं, प्रजनन तंत्र संबंधी रोग दूर होते हैं, छाती का फैलाव होता है। अगला प्रश्न, हठयोग प्रदीपिका में वीरासन का वर्णन प्रथम अध्याय के इक्कीसवें श्लोक में किया गया है। वीरासन से धैर्य में वृद्धि होती है। प्रश्न आएगा, हठयोग प्रदीपिका का वर्णन प्रथम अध्याय के किस श्लोक में किया गया है? तो प्रथम अध्याय के इक्कीसवें श्लोक में किया गया है। वीरासन का अगर लाभ पूछा जाए तब आपको याद होना चाहिए कि धैर्य में वृद्धि होती है। ध्यान रखें, यहाँ पर मैं आपको विधि नहीं बता रहा हूँ। विधि ना बताने का सिर्फ इतना सा कारण है कि जो हम करते हैं सेम वही विधि यहाँ पर बताई गई है। कुछ आसन की अलग यदि होगी तब मैं उसको बताऊंगा, बाकी नहीं बता रहा हूँ। आसन क्योंकि सभी को आते हैं, वीडियो बड़ा करने का कोई मतलब नहीं है। अगला प्रश्न, कूर्मासन का वर्णन प्रथम अध्याय के बाईसवें श्लोक में किया गया है। इससे इंद्रियों का निग्रह होता है। पूछा जाएगा कूर्मासन का वर्णन प्रथम अध्याय के कौन से श्लोक में किया गया है, तब आपको मालूम होना चाहिए बाईसवें श्लोक में किया गया है। बेनिफिट क्या है? इससे इंद्रियों का निग्रह होता है। यह भी आपसे पूछा जा सकता है कि कूर्मासन का वर्णन हठ योग के कौन से ग्रंथ में किया गया है, आपको मालूम होना चाहिए हठ प्रदीपिका में किया गया है। चौबीसवां प्रश्न, कुक्कुटासन का वर्णन प्रथम अध्याय के तेईसवें श्लोक में किया गया है। इसको करने से हाथ पैर कंधे की मांसपेशियां मजबूत होती हैं। उदर के निचले भाग में लाभप्रद है। प्रश्न तीन तरह से बन सकते हैं। कुक्कुटासन का वर्णन कहाँ पर किया गया है या योग के किस ग्रंथ में किया गया है? आपका आंसर होगा हठ योग प्रदीपिका में। कौन से श्लोक में किया गया है? प्रथम अध्याय के तेईसवें श्लोक में किया गया है। कुक्कुटासन से बेनिफिट क्या है? हाथ पैर कंधे की मांसपेशियां मजबूत होती हैं। उदर के निचले भाग में जो है लाभप्रद है। 25 नंबर प्रश्न, उत्तान कूर्मासन का वर्णन प्रथम अध्याय के चौबीसवें श्लोक में किया गया है। इसको करने से हाथ एवं पैर में मजबूती आती है। प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कूर्मासन का वर्णन हठ योग के किस ग्रंथ में किया गया है? आंसर होगा हठ योग प्रदीपिका में। कहां पर किया गया है? प्रथम अध्याय के चौबीसवें श्लोक में किया गया है। इसको करने से बेनिफिट क्या है? हाथ एवं पैर में मजबूती आती है। अगला प्रश्न, धनुरासन का वर्णन प्रथम अध्याय के पच्चीसवें श्लोक में किया गया है। इसको करने से टली हुई नाभि अपने स्थान पर आ जाती है। पेट की मांसपेशी मजबूत होती हैं। प्रश्न पूछा जाएगा धनुरासन का वर्णन हठ योग के किस ग्रंथ में किया गया है? आंसर होगा हठ योग प्रदीपिका में। हठ योग प्रदीपिका के किस अध्याय एवं श्लोक में धनुरासन का वर्णन किया गया है? तो आंसर होगा पच्चीसवें श्लोक में, प्रथम अध्याय में। इसका बेनिफिट भी पूछा जाएगा, तब आपको बताना है। इसको करने से टली हुई नाभि अपने स्थान पर आ जाती है, पेट की मांसपेशियां मजबूत होती हैं।
यहाँ पर ध्यान रखना है, इन आसनों की विधि भी आपसे पूछी जा सकती है। मैंने नहीं बताई है, मैं आपको बताता जा रहा हूँ। जो अलग हैं वो मैं ज़रूर बताऊंगा, बाकी आपको जो है आता ही है। अगला प्रश्न, मत्स्येंद्र न, मत, सॉरी, मत्स्येंद्रासन का वर्णन प्रथम अध्याय के 26वें एवं 27वें श्लोक में किया गया है। इसको करने से जठराग्नि प्रदीप्त होती है, स्त्री रोगों का नाश होता है, मधुमेह में लाभकारी है। मत्स्येंद्रासन का वर्णन कहाँ पर किया गया है आपको मालूम होना चाहिए। प्रथम अध्याय के 26वें एवं 27वें श्लोक में, दो श्लोक में वर्णन है, ध्यान से देख लीजिएगा। इसको करने से क्या बेनिफिट है तब आपको मालूम होना चाहिए कि जठराग्नि जो होती है आपकी प्रदीप्त हो जाती है, स्त्री संबंधित जो रोग होते हैं उनका नाश होता है, मधुमेह में लाभकारी है। 28 नंबर प्रश्न, पश्चिमोत्तानासन का वर्णन प्रथम अध्याय के 28वें एवं 29वें श्लोक में मिलता है। इसको करने से मेरुदंड लचीला होता है, प्राण सुषुम्ना में प्रदीप्त होता है। प्रश्न पूछा जा सकता है किस आसन के द्वारा प्राण सुषुम्ना में प्रदीप्त होता है, आपको आंसर देना पड़ेगा पश्चिमोत्तानासन के द्वारा। कौन से अध्याय में पश्चिमोत्तानासन का वर्णन किया गया है, कौन से श्लोक में पश्चिमोत्तानासन का वर्णन किया गया है, आपको बताना होगा। 28वें एवं 29वें श्लोक में वर्णन किया गया है। इसका यदि बेनिफिट पूछा जाता है तो बेनिफिट भी आपको मालूम होना चाहिए। अगला प्रश्न, मयूरासन का वर्णन प्रथम अध्याय के 30वें एवं 31वें श्लोक में किया गया है। इसको करने से उदर रोग दूर होते हैं, पाचन शक्ति तीव्र होती है, विषाक्त भोजन भी पचाने की क्षमता आ जाती है। मयूरासन का वर्णन किस अध्याय में किया गया है, किस श्लोक में किया गया है, प्रश्न आपसे पूछा जाएगा। आंसर आपका होगा प्रथम अध्याय के 30वें एवं 31वें श्लोक में। इसको करने से क्या बेनिफिट है, आप आंसर बताएंगे। पाचन शक्ति तीव्र होती है, विषाक्त भोजन भी पचाने की क्षमता आ जाती है। अगला प्रश्न, शवासन का वर्णन प्रथम अध्याय के 32वें श्लोक में किया गया है। इसको करने से अनिद्रा से छुटकारा मिलता है, उच्च रक्तचाप एवं मानसिक रूप से लाभ मिलता है। शवासन का वर्णन आपसे पूछा जा सकता है।
कौन से अध्याय में किया गया, कौन से श्लोक में किया गया, किस ग्रंथ में शवासन का वर्णन बताया गया है या इससे क्या बेनिफिट है, आपको यह भी मालूम होना चाहिए। अब आपको आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। आंसर ज़रूर दें और अपनी योग्यता को ज़रूर जांचें। पहला प्रश्न है, हठयोग प्रदीपिका के रचयिता कौन है? A Swami Swatmarama ji, B Baba Ramdev, C Maharshi Mahesh Yogi, D Maharshi Patanjali. Comment box में आपको उत्तर लिखना है। बहुत सारे योग साधक कमेंट बॉक्स में आंसर नहीं लिख रहे हैं। यदि आप लिखेंगे तो हमें अच्छा लगेगा और आगामी समय में हम आपको सिर्फ और सिर्फ ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न दिया करेंगे। पहले तो आपको इसी तरह से पढ़ाएंगे, फिर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन देंगे, लेकिन तब जब आप इंटरेस्ट इस ओर भी दिखाएंगे। अगला प्रश्न है, हठयोग प्रदीपिका में कितने अंग बताए गए हैं? ए चार, बी तीन, सी पाँच, डी दो। यहाँ पर मैंने चार और पाँच दोनों ऑप्शन में दिया हुआ है। आप क्या लगाते हैं वो मैं देखना चाहता हूँ। अगला प्रश्न, हठयोग प्रदीपिका में कितने आसन का वर्णन किया गया है? यहाँ पर मैंने आंसर भी लिख दिया है, वो गलत हो गया है, इसको हम रिजेक्ट कर देते हैं इस प्रश्न को। यदि आप हठ प्रदीपिका की पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं या प्रश्न संग्रह प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर लें। सिर्फ और सिर्फ दस रुपये में अवेलेबल है। धन्यवाद।